चलिए खबरों की शुरुआत करेंगे। राहुल गांधी के हेलीकॉप्टर का फ्यूल खत्म हो गया, ये खबर शहडोल से आ रही है। आज शहडोल में राहुल गांधी रुक सकते हैं क्योंकि वहां पर हेलीकॉप्टर का फ्यूल खत्म हो गया है। हेलीकॉप्टर में फ्यूल खत्म होने से नहीं भर सकेंगे उड़ान। शहडोल के बाद हेलीकॉप्टर से जाना था जबलपुर, आपको बता दें तो शहडोल तक तो ठीक है, लेकिन शहडोल के बाद हेलीकॉप्टर से जबलपुर जाना था, लेकिन हेलीकॉप्टर में फ्यूल खत्म हो गया, इसी वजह से वो उड़ान नहीं भर पाएंगे। डेढ़ घंटे का समय और लग सकता है, सूर्यास्त होने के बाद उड़ान संभव नहीं है, यह भी कहा जा रहा है। तो शहडोल में हेलीकॉप्टर का फ्यूल खत्म हो गया था और डेढ़ घंटे का समय और लग सकता है कहा जा रहा है, लेकिन साथ ही यह भी कि सूर्यास्त खत्म होने के बाद उड़ान संभव नहीं, तो फिर किस तरह से जाएंगे, एक बड़ा सवाल। हालांकि राहुल गांधी का आज रुकने का प्रोग्राम भी हो सकता है। और चलिए हमारे साथ जुड़ गए हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर सुनील सिंह बघेल जी, चलिए उनसे जानकारी लेते हैं। सुनील जी, आ, क्या कुछ कहा जा रहा है, क्या आज उड़ान भर पाएंगे? क्योंकि ये कहा जा रहा है दो तीन घंटे लगेंगे, लेकिन उसके बाद शाम को ये उड़ान संभव नहीं है।
चलिए सब ललित जी, सबसे पहले तो मैं दर्शकों को बता दूं कि यह खबर कि उनके फ्यूलिंग की प्रॉब्लम है, रिफ्यूलिंग नहीं हो पाई है, यह खबर सबसे पहले बंसल न्यूज ने ही ब्रेक की और हमने ही सबसे पहले दर्शकों को बताया। अब जो सूरत हाल बन रही है उसके हिसाब से देखें तो फिलहाल जो प्लान बी होता है, जब ऐसे वीआईपी मूवमेंट के दौरान जो सुरक्षा के इंतजाम किए जाते हैं उसमें इस तरह की अप्रिय स्थिति में या कोई आपातकालीन स्थिति में रुकने का इंतजाम होता है। तो फिलहाल जो आप मेरे पीछे होटल सूर्या देख रहे हैं, जैसे ही ये सभा खत्म हुई और यह स्थिति स्पष्ट हुई कि जो फ्यूल है वो नहीं पहुंच पाया है, तो उन्हें आनन फानन में शहडोल के इस सूर्या इंटरनेशनल होटल में रोका गया है। आनन फानन में सारे सुरक्षा एजेंसियों ने, अब मैं कहूँगा बिल्डिंग की छत पर देखिए आप कि बिल्डिंग की छत पर भी सुरक्षा एजेंसियों ने अपना डेरा जमा लिया है और वह दूरबीन से निगरानी कर रहे हैं। उसके अलावा जैमर मशीन जो है वो सामने लगा दी गई है। और जब ऐसी स्थिति जो क्यों पैदा हुई इसके बारे में बताया जा रहा है कि हेलीकॉप्टर की अपनी एक सीमा होती है। चूंकि शहडोल आने के पहले राहुल गांधी ने सिवनी में भी एक जनसभा की थी, तो जबलपुर तक वो विमान से आए, वहां हेलीकॉप्टर से सिवनी गए, सिवनी से फिर वो शहडोल पहुंचे हैं। और जब यहाँ पहुंचे हैं तो पता चला कि पर्याप्त फ्यूल नहीं है। और मेरी करीब सवा पाँच बजे वरिष्ठ अधिकारियों से जब बात हुई थी तो उस समय पाँच बजे करीब वरिष्ठ अधिकारियों का कहना था कि फ्यूल पहुंचने में डेढ़ घंटे का और समय लग सकता है। तो मैं आपको बता दूं कि करीब डेढ़ घंटे के इस समय में सूर्यास्त जो है छह बजकर के पैंतीस मिनट पर सूर्यास्त हो जाता है। और ये मध्य प्रदेश का पूर्वी क्षेत्र है जहां सूर्यास्त पश्चिमी क्षेत्र या इंदौर भोपाल के मुकाबले थोड़ा सा जल्दी होता है, जल्दी अंधेरा होता है। इस इसलिए इस हेलीकॉप्टर का उड़ना फिलहाल संभव नहीं हो पाएगा।
और इस बात के पूरे कयास लगाए जा रहे हैं, इस संभावना पर भी विचार किया जा रहा है कि क्या उन्हें सड़क मार्ग से जबलपुर ले जाया जा सकता है, लेकिन वह आसान नहीं होगा क्योंकि हाईली सेंसिटिव जोन है और जबलपुर जाने में कम से कम तीन से चार घंटे का समय लगना है। तो इस बात की काफी संभावना है कि आज रात्रि विश्राम वो यहाँ कर सकते हैं। मैं कुछ पुलिस अधिकारियों से बात करने की कोशिश करूंगा। आ, सर, ये, ये, ये जो इंतजाम है यहाँ पर, ये पहले से किए गए थे?
अब इसके बारे में आधिकारिक बयान जो यहाँ के लोकल ऑफिसर्स हैं उनसे मिलेगा। तो यहाँ लोकल जो डीएसपी साहब हैं या एसपी साहब हैं तो उनका उचित होगा आधिकारिक बयान देना।
जी नहीं नहीं, मतलब मैं जब तरह इस तरह से वीआईपी मूवमेंट होता है तो पहले से व्यवस्था थी।
Thank you.
ठीक है, पुलिस अधिकारी चूंकि सुरक्षा से सब जुड़ा हुआ संवेदनशील मुद्दा है ललित, इसलिए वो इस बारे में खुलकर कुछ कहने से मना कर रहे हैं। लेकिन जो यहाँ के वरिष्ठतम पुलिस अधिकारी हैं उनसे मेरी व्यक्तिगत रूप से बात हुई है और उनका कहना है कि आ, शायद अब अब तो समय निकल चुका है और अब कम से कम हेलीकॉप्टर से उड़ान भरना संभव नहीं होगा। अब आ, ये जो सुरक्षा एजेंसियां हैं वो सड़क मार्ग से जबलपुर तक जाने का जोखिम उठाती हैं या नहीं उठाती है, यह देखने वाली बात होगी। आ, ललित।
बिल्कुल बिल्कुल निश्चित ही है, जैसे कि आप कह रहे हैं कि ये पहला मामला जो कि हमने इसको ब्रेक किया और अब बताया है अपने दर्शकों को कि फ्यूल।